हाय एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है chemistry के इस क्लास में। एंड आज हम पढ़ेंगे iupac nomenclature of amines. Amines का iupac nomenclature आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे वन डिग्री अमीन का, किसका? One degree amines. One degree amine क्या होता है? वो अमीन जो सिर्फ और सिर्फ एक ही कार्बन से जुड़ा हुआ हो उसको हम क्या बोलेंगे? One degree amine. सपोज यहाँ पे हमारा कोई आर ग्रुप अटैच है, यहाँ पे क्या है? एन एच टू। तो ये जो नाइट्रोजन है सिर्फ और सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे? वन डिग्री अमीन बोलेंगे, ठीक है। देखते हैं अगर ऐसे हमारा दिया है तो हम क्या करेंगे, इसका iupac nomenclature कैसे लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे एल्केन, वन डिग्री अमीन के लिए बता रहे हैं, प्लस इसमें हम ऐड करेंगे अमीन एंड इस ई को क्या करेंगे, हटा देंगे। तो नाम क्या बनेगा हमारा, नाम बन जाएगा एल्केन अमीन, या फिर हम जिसको बोलते हैं एल्केनामीन। क्या बन जाएगा? एल्केन अमीन। चलिए पहला एग्जाम्पल हम यहाँ पे लेते हैं और देखते हैं नाम कैसे लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है C H three N H two. तो ये जो अमीन है क्या है हमारा, वन डिग्री अमीन है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ वन कार्बन से अटैच है। क्या है ये? वन डिग्री। तो वन कार्बन का एल्केन क्या होता है? मीथेन। तो हम लिखेंगे मीथेन, ठीक है। एंड इसके लिए क्या लिखना है? अमीन। तो हम क्या लिखेंगे? मीथेन अमीन। एंड यहाँ पे जो ई है उसको हटा देंगे तो नाम हमारा क्या बन जाएगा? मीथेनामीन, ठीक है। ये क्या है इसका iupac नाम। चाहे तो यहाँ पे हम लुकेंट नंबर भी बता सकते हैं, वन मेथेनामीन लिख सकते हैं या फिर वन अमीन भी हम इसको लिख सकते हैं। चलिए सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है ये एन एच टू। अब देखिए यहाँ पे टोटल कितना कार्बन है, वन यहाँ पे है, वन यहाँ पे, टोटल कितना है? टू। टू कार्बन का एल्केन क्या होगा? इथेन, ठीक है। ई को हमें लिखना नहीं है और इसके लिए क्या लिखेंगे? अमीन। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इथेन अमीन। थर्ड एग्जाम्पल अगर हम लें, कुछ ऐसे हमने लिया, यहाँ पे क्या है? एन एच टू। अब इसका iupac नाम कैसे लिखेंगे, नंबरिंग कर लीजिए, one then two three and four. Four carbon का एल्केन क्या होगा? ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है तो एन हो गया ब्यूटेन। इसके लिए क्या लिखेंगे? अमीन। तो इसका नाम हो जाएगा ब्यूटेन अमीन या फिर बोले ब्यूटेनामीन। फोर्थ एग्जाम्पल हम लेते हैं। सपोज हमारे पास है कुछ ऐसे, यहाँ पे हमने लगाया एन एच टू एंड यहाँ पे हमने क्या लगा दिया? बी आर. तो इसका नाम कैसे लिखेंगे? अभी भी ये हमारा क्या है? वन डिग्री अमीन है, क्योंकि ये इस कार्बन से अटैच है, सिंगल कार्बन से। तो हो गया one two three four and five. ये है सब्सटीट्यूएंट। तो सबसे पहले हम सब्सटीट्यूएंट का नाम लिखेंगे, इसका नाम क्या है? ब्रोमो। तो हम लिखेंगे थ्री ब्रोमो। थ्री क्यों लिखे? क्योंकि ये थ्री नंबर कार्बन से अटैच है। टोटल कितना कार्बन है? फाइव। फाइव कार्बन का एल्केन क्या होगा? पेंटेन। तो हम क्या लिखेंगे? पेंटेन। एंड इसके लिए क्या लिखना है? अमीन। तो ये हो जाएगा इसका iupac नेम।
चलिए इसका iupac नाम लिखते हैं। कैसे लिखेंगे? सबसे पहले इसको हम और कैसे लिख सकते हैं, सी एच थ्री, यहाँ पे हो गया सी एच थ्री, देन यहाँ पे क्या होगा C H, C H and फिर हमारा क्या है सी एच थ्री और यहाँ पे क्या अटैच है एन एच टू। इसी को हमने ऐसे बनाया। तो सबसे पहले हम करेंगे numbering one two and three. Two number पे इस बार हमारा क्या है अमीन। तीन कार्बन का एल्केन क्या होगा प्रोपेन, ठीक है, तो क्या हो जाएगा प्रोपेन। देन टू नंबर पे क्या है हमारा अमीन, तो हम लिख देंगे टू डैश अमीन। इसको हम लिख सकते हैं और ऐसे भी हम लिख सकते हैं टू प्रोपेन अमीन, ऐसे भी हम इसको लिख सकते हैं। दोनों नेम इसका करेक्ट है। इस बार जो हमारा अमीन है वो टू नंबर पे था, तो हमें लुकेंट नंबर यहाँ पे बताना पड़ेगा। तो ये टू क्या है लुकेंट नंबर, ये भी क्या है लुकेंट नंबर है कि जो अमीन है वो टू नंबर कार्बन से अटैच है। चलिए इसका iupac नेम लिखते हैं। सबसे पहले हम नंबरिंग करेंगे जिधर से अमीन को कम से कम नंबर मिले। तो इधर से जाएंगे तो लंबा मिलेगा, इधर से जाएंगे टू नंबर पे मिल जाएगा। तो नंबरिंग होगा यहाँ से वन टू थ्री, यहाँ पे हो जाएगा four, then five six seven and eight, ठीक है, एट कार्बन की चेन है। ये हमारा क्या है सब्सटीट्यूएंट, ये भी क्या है सब्सटीट्यूएंट है। तो सबसे पहले हम सब्सटीट्यूएंट का नाम लिखेंगे। इसका नाम क्या है, फोर नंबर पे है तो हम लिखेंगे फोर, नाम है इसका ब्रोमो, तो हो गया फोर ब्रोमो। ये है फाइव नंबर कार्बन से अटैच है तो हम लिखेंगे फाइव और इसका नाम क्या है मेथाइल, क्या नाम है इसका मिथाइल। तो नेमिंग हम कैसे करेंगे, कैसे नाम लिखेंगे, देखिए इसका नाम है मिथाइल, इसका नाम है ब्रोमो, तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में लिखेंगे जो पहले आएगा। तो ए बी सी डी में बी हमारा पहले आता है, एम बाद में आता है। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे फोर ब्रोमो, तो क्या लिखेंगे हम four bromo then five dash methyl, ठीक है, यहाँ भी डैश लगेगा, यहाँ पे भी हम डैश लगाएंगे जब भी हमारा कोई नंबर आएगा। यहाँ तक हो गया, हमने लिख लिया। टोटल कितने कार्बन है एट, एट कार्बन का एल्केन क्या होता है ऑक्टेन, तो हम क्या लिखेंगे ऑक्टेन। देन अमीन किस नंबर पे अटैच है टू नंबर कार्बन से, तो हम लिखेंगे टू डैश अमीन। तो ये क्या हो गया इसका iupac नेम हो गया। एक और हम वन डिग्री अमीन का एग्जाम्पल देखते हैं, फिर हम टू डिग्री अमीन का iupac nomenclature सीखेंगे। ये भी हमारा क्या है वन डिग्री है। नंबरिंग करेंगे, इसको कम नंबर तो हो जाएगा one two three four five and six. ये क्या है सब्सटीट्यूएंट। तो सबसे पहले इसका नाम लिखेंगे, कौन से नंबर पे थ्री नंबर पे, तो हमें क्या लिखना है थ्री ब्रोमो, ओके। देन कितने कार्बन की चेन है टोटल सिक्स, सिक्स के लिए वर्ड रूट होता है हेक्स, हेक्सेन हम नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड है, मतलब एल्कीन है। तो इसके बाद हम क्या लिखेंगे फोर नंबर पे है डबल बॉन्ड, तो हम लिखेंगे फोर और इसके लिए suffix क्या होता है ईन, तो हम लिखेंगे ईन, ई एन ई पूरा नहीं लिखेंगे क्योंकि एक ही हमारा हट जाएगा जब अमीन आएगा तो, तो लिखेंगे ई एन, चलिए पूरा लिखते हैं फिर हटाएंगे, ठीक। इन हो गया कौन से नंबर पे फोर नंबर पे। देन वन नंबर पे हमारा क्या है और टू नंबर पे हमारा वन डिग्री अमीन है, तो लिखेंगे टू अमीन।
और कैसे इसको लिख सकते हैं, यहाँ पे ए है तो इस ई को हम हटा देंगे, तो इसका नाम क्या बन जाएगा, three bromo hex four ene ene, then यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, टू अमीन। ये हो गया इसका करेक्ट iupac नाम, three bromo hex four ene two amine. समझ में आया होगा कैसे लिखा है। पहले हमने सब्सटीट्यूएंट लिखा, देन सिक्स कार्बन है तो हेक्स लिखे हैं, फोर नंबर पे डबल बॉन्ड है तो हमने लिखा फोर। एल्कीन के लिए suffix होता है ईन, तो हमने लिखा ईन, एंड टू नंबर पे हमारा वन डिग्री अमीन है, ये वन डिग्री है, ठीक है। कार्बन का नंबर कौन सा है, टू नंबर, टू नंबर से एन एच टू अटैच है, इसलिए हमने लुकेंट नंबर लिखा टू, देन अमीन। अब हम टू डिग्री अमीन्स का नोमेनक्लेचर सीखेंगे, ठीक है, फॉर टू डिग्री अमीन। अब ये जो नाइट्रोजन है ये इधर भी एक कार्बन है, इधर भी एक कार्बन, टोटल दो कार्बन से अटैच है, तो इस अमीन को हम क्या बोलेंगे, ये टू डिग्री अमीन है। सबसे पहले नंबरिंग करेंगे तो ये हो जाएगा one, then two, three and four. Longest carbon chain हम चूज करते हैं, तब नंबरिंग कर दिया तो ये हमारा क्या है, सब्सटीट्यूएंट। कितना कार्बन है, वन कार्बन है। ये क्या है, मेथाइल, क्या है ये, मेथाइल, और ये हमारा क्या है, सब्सटीट्यूएंट, सब्सटीट्यूएंट। तो जब हम इसके सब्सटीट्यूएंट का नाम लिखेंगे तो ये जो मिथाइल है वो नाइट्रोजन से अटैच है, तो इसका नाम लिखेंगे हम एन डैश मिथाइल, और हमेशा इसका पहले लिखेंगे फिर हम इसका नाम लिखेंगे। तो इसका iupac नेम कैसे लिखेंगे, सबसे पहले हमें लिखना है एन मिथाइल, तो हम क्या लिखेंगे, एन मिथाइल, देन कितने कार्बन की चेन है, फोर कार्बन की, तो हम फोर कार्बन के लिए एल्केन क्या होता है, ब्यूटेन, सभी बॉन्ड सिंगल है तो क्या हो जाएगा, ब्यूटेन। देन वन नंबर पे क्या है हमारा अमीन, तो हो जाएगा वन अमीन। ऑल राइट, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं N methyl one butane amine. इसका नाम लिखते हैं हम, कैसे लिखेंगे, सबसे पहले लॉन्गेस्ट कार्बन चेन चूज करेंगे, इधर जाएंगे टू कार्बन, इधर आएंगे तो वन टू एंड थ्री, यहाँ पे हमारा एक सब्सटीट्यूएंट भी है। ये कितने कार्बन की, वन एंड टू कार्बन का क्या है सब्सटीट्यूएंट, एंड इसका नाम क्या है, एथाइल। कैसे लिखेंगे इसका नाम हम, नाइट्रोजन से अटैच है तो लिखेंगे एन डैश इथाइल, और इसका नाम क्या है, ब्रोमो। अब हम सबसे पहले किसका नाम लिखेंगे, जब यहाँ पे दो दो सब्सटीट्यूएंट आ गए हैं तो हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करेंगे। इसका नाम क्या है, ब्रोमो। तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में बी हमारा पहले आएगा, ई बाद में आएगा। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, ब्रोमो। कौन से नंबर पे अटैच है, टू नंबर पे, तो हम क्या लिखेंगे, टू, ठीक है, थोड़ा सा और इधर लिखते हैं, टू ब्रोमो, ठीक है। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, N ethyl dash N dash ethyl. Total कितने कार्बन की एल्केन है, थ्री कार्बन का, सभी बॉन्ड सिंगल है तो तीन कार्बन के लिए क्या होता है हमारा प्रोपेन, तो हम लिखेंगे प्रोपेन। एंड यहाँ पे वन नंबर पे क्या है, अमीन, तो हो जाएगा वन अमीन।
वन अमीन, ये हो गया इसका iupac नाम। अब हम थ्री डिग्री अमीन का iupac nomenclature सीखेंगे। ये अमीन कौन सा है? थ्री डिग्री। ये जो नाइट्रोजन है टोटल तीन कार्बन से अटैच है, तो ये क्या है? थ्री डिग्री है। सबसे पहले नंबरिंग करेंगे one two three and four. Longest carbon chain इधर फोर का है, यहाँ पे दो कार्बन का है, यहाँ पे वन कार्बन का। ये हमारा क्या है? सब्स्टिट्यूएंट जिसका नाम है मिथाइल, नाइट्रोजन से अटैच है तो लिखेंगे एन मिथाइल, ओके। और ये भी नाइट्रोजन से अटैच है तो लिखेंगे एन। टोटल कितना कार्बन है? दो, तो क्या हो जाएगा? एथ एंड वाई एल को ऐड कर देंगे तो क्या नाम बन जाएगा इसका? एन इथाइल, ठीक है। तो सबसे पहले इन दोनों का नाम लिखेंगे। इन दोनों में से पहले किसका नाम लिखेंगे? तो पहले हमारा अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में ई आएगा और बाद में क्या आएगा? एम। तो सबसे पहले इथाइल लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे हम? N ethyl then N methyl, ठीक है, हो गया। टोटल कितना कार्बन है इसमें? फोर। फोर कार्बन का एल्केन क्या होता है? प्रोपेन और ब्यूटेन। तो हम क्या लिखेंगे? ब्यूटेन। देन कौन से नंबर पे एन एस एन नाइट्रोजन यहाँ पे ऐड है? वन नंबर पे, तो लिखेंगे वन एंड क्या लिखना है हमें? अमीन। तो ये क्या हो गया इसका iupac नाम। इसका iupac नाम लिखते हैं। यहाँ पे अगर हम नंबरिंग करें, तीन कार्बन की चेन है, यहाँ पे दो कार्बन, यहाँ भी दो कार्बन, तो कौन सा सही हमारा? ये वाला तीन कार्बन का मिल रहा है। तो नंबरिंग करेंगे यहाँ पे वन, देन यहाँ पे टू एंड देन यहाँ पे थ्री। यहाँ पे कितना वन एंड टू, यहाँ भी कितना वन एंड टू, दोनों हमारे क्या है? सब्स्टिट्यूएंट है। ये इसका नाम क्या है? नाइट्रोजन से अटैच है तो लिखेंगे एन, और दो कार्बन है तो हो जाएगा एथ, ऐड करेंगे वाई एल तो क्या हो जाएगा? एन इथाइल। और ये भी हमारा क्या है? एन इथाइल। तो नाम कैसे लिखेंगे? दोनों क्या है? इथाइल। तो हम क्या लिखेंगे? सबसे पहले लिखेंगे एन कॉमा एन, ठीक है, दो बार है तो लिखेंगे डाई, नाम क्या है? इथाइल, तो हम लिख देंगे इथाइल। टोटल इसमें कितना का, ये जो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन है कितना है? थ्री। थ्री कार्बन का एल्केन क्या होता है? प्रोपेन, तो हम लिखेंगे प्रोपेन। देन वन नंबर पे क्या है? यहाँ से वन नंबर पे क्या है? नाइट्रोजन, तो हो जाएगा वन एंड अमीन। तो ये हो गया इसका iupac नाम। इन दोनों सब्स्टिट्यूएंट का नाम यहाँ पे लिखा है, और ये जो मेन हमारा चेन है तीन कार्बन है तो उसके लिए हो गया प्रोपेन। वन नंबर पे क्या है? नाइट्रोजन अटैच है इससे, तो हो गया वन अमीन। अब हम इसका iupac नेम लिखते हैं। देखिए अगर हमारे पास दो दो बार अमीन ग्रुप आ गया तो हम क्या करेंगे, ठीक है, दो बार है तो इन दोनों को हम इंक्लूड नहीं करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे one two three four and five, ठीक है। अब कौन कौन से नंबर पे है? वन नंबर पे है एंड फाइव नंबर। सबसे पहले हम लिखेंगे वर्ड रूट, कितना कार्बन है? फाइव। फाइव कार्बन का एल्केन क्या होता है? पेंटेन, तो हमें क्या लिखना है? पेंटेन। देन वन कॉमा फाइव, क्या लिखेंगे? वन कॉमा फाइव, दो बार है तो लिखेंगे डाई, और इसका नाम क्या है? अमीन, तो हो जाएगा डाई अमीन, और ये हो गया इसका iupac नेम।
इसका iupac नाम लिखते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है, ये है कीटोन, यहाँ पे है हमारा अमीन और ये है मेथॉक्सी। जब कीटोन, अमीन और कार्बोक्सिलिक एसिड की हम बात करें तो उस प्रियोरिटी किसको देते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड की। किसको प्रियोरिटी देंगे, सी ओ ओ एच को, कार्बोक्सिलिक एसिड की। जब कार्बोक्सिलिक एसिड को प्रियोरिटी देंगे तो ये सब हमारे क्या हो जाएंगे, सब्सटीट्यूएंट। नंबरिंग करेंगे तो यहाँ पे होगा one two three four five six and seven. कितने कार्बन की चेन यहाँ पे बन रही है, सेवन कार्बन की चेन बन रही है। जब ये सब्सटीट्यूएंट बनेगा तो इसका नाम हम लिखेंगे क्या, अमाइनो। कीटोन सब्सटीट्यूएंट बनता है तो इसका नाम लिखते हैं हम ऑक्सो। ये क्या है, मेथॉक्सी। इसके लिए हम क्या लिखते हैं, ओइक एसिड। suffix टू क्या होगा इसका, ओइक एसिड, ठीक है। तो सबसे पहले सब्सटीट्यूएंट का नाम लिखेंगे, फिर ये मेन चेन का नाम लिखेंगे, word root लिखेंगे, उसके बाद हम इसका लिखेंगे फंक्शनल ग्रुप का। तो सबसे पहले ए है, एम है एंड ओ है। तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में पहले हमारा क्या आएगा, ए आएगा, कौन से नंबर पे अटैच है, फोर नंबर पे, तो क्या लिखेंगे, फोर अमीन, ठीक है। हमने क्या लिखा है यहाँ पे, फोर अमीन। उसके बाद क्या आएगा हमारा, एम आएगा, फिर ओ आएगा। तो एम कौन से नंबर पे है, सिक्स नंबर पे, तो क्या लिखेंगे सिक्स, इसका नाम है मेथॉक्सी, तो हो गया मेथॉक्सी। देन थ्री नंबर पे क्या है हमारा, कीटोन, तो लिखेंगे थ्री और इसके लिए लिखेंगे ऑक्सो। टोटल कितना कार्बन है इसमें, सेवन, सेवन कार्बन का एल्केन क्या होता है हमारा, हेप्टेन, तो हम क्या लिखेंगे, हेप्टेन। वन नंबर पे क्या है, एसिड, तो हो जाएगा वन ओइक एसिड। ये क्या है इसका iupac नेम है। थोड़ा सा ये टफ था, इसका लेवल थोड़ा ज़्यादा था। तो जब ये सब आएंगे तो सबसे ज़्यादा प्रियोरिटी हम किसको देंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप को देंगे। लास्ट एग्जाम्पल हमारे पास है ये, इसका क्या लिखेंगे, iupac नाम। ये हमारा क्या है, अल्कोहल, और ये क्या है, अमीन है। तो इसमें से प्रियोरिटी किसको देंगे, दोनों ही फंक्शनल ग्रुप हैं, लेकिन जब अल्कोहल और अमीन एक साथ आएंगे तो प्रियोरिटी हम किसको देंगे, अल्कोहल को, OH को, यानी कि ये बनेगा फंक्शनल ग्रुप और ये क्या बनेगा, सब्सटीट्यूएंट। तो नंबरिंग किधर से करेंगे, इधर से इसको कम से कम नंबर देंगे, तो हो गया वन, देन टू, यहाँ पे हो गया हमारा थ्री, ये हुआ फोर, फाइव एंड सिक्स, ठीक है। तो सबसे पहले किसका लिखेंगे, इसका लिखेंगे, सब्सटीट्यूएंट है कौन से नंबर पे है, फोर नंबर पे। तो इसके लिए जब ये सब्सटीट्यूएंट बनेगा तो इसका नाम हम लिखेंगे क्या, अमाइनो, तो क्या हो जाएगा फोर अमाइनो। देन उसके बाद से टोटल कितना कार्बन है इसमें, सिक्स, सिक्स कार्बन का एल्केन क्या होता है हमारा, हेक्सेन, तो हो गया हेक्सेन। वन नंबर, टू नंबर पे क्या है, अल्कोहल, तो हो जाएगा टू, इसके लिए suffix होता है ओ एल, तो हो जाएगा टू ऑल।